ज़ुक्त को फेल दोस्तों मैं हूं गीता और मेरी चैनल गीता सकी चर्मिय आपका स्वागत है दोस्तों मैं आपके लिये कर आये हूं दिवाली स्पेशल रेसिपी चंद्रकला गुजिया बहुती टेस्चिव होती है और गुजिया बनाने के लिए हम लेंगे 2 कप मैदा, मैदा हमने पहले ही छान करके साफ करके ले लिया है, आप इसकी जगर गेहूं के आटे का भी इस्तिमाल कर सकते हैं, और अब हम इसे मिलाएंगे मोयन, मोयन के लिए मैंने लिया है यहां पर 3 टेबल स्पून देशी घी, और हम अच्छी तरह से मैदे में मिक्स कर देंगे, देशी घी का मोयन मिलाने से गुजिया नरम बनती है, और स्वाद भी इसका बढ़ जाता है, तो हम इसे मिक्स करके, हाथ बंद करके देखेंगे, यह इस तरह से हाथ में बंद रहा है आटा, यानि कि अच्छी तरह मिक्स हो तो अब हम नहीं के थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका दोव रेडी कर लेंगे छार। जीस तरह हम रोठी का बनाते हैं उससे तोड़ा चाड़ीशन गडFORE इहां पर बनाना है और घी के गरम हो जाने पर मैं इसमें डाल रहे हूं कुछ कटे कोई ड्राइफ फ्रूट्स और यह आप्शनल है आप नहीं डालना चाहते हैं तो ना डालें और इसे हम थोड़ा सा घी में भूल लेंगे और अब हम इसमें बिलाएंगे एक कप सूजी और सूजी को घी में भूल लेंगे इस सूजी का रंग बदल जाए इतना जैसे की सूजी कच्छी ना रहें घी में यह अच्छी तरह पक जाए उतना हमें इसे भूलना है दो मिनट तब दिमी आज पर हमने सूजी को भूल लिया है और सूजी का रंग भी बदल चुका है तो यह पक चुका है अब हम इसे पैन से बाहर निकाल देंगे और फिर से हमने सेम पैन ले लिया है और इसमें मैंने लिया है 200 ग्राम खुआ यानि की मावा और इसे हम गरम कर लेंगे इस तरह से मावा को पैन में भूनने से इसका स्वाद बढ़ जाता है और यह एकदम ताजा हो उटता है तो हम इसे सिफ एक मिनट के लिए ही स्टर करेंगे एक मिनट के बाद खोया अची तरह गरम हो चुका है और बहुत अच्छी सुगंध आ रही है इसकी तो आप हम इसे प्लेट में निकाल करके ठंडा होने देंगे आप हम एक बोल लेंगे और इसमें मिला देंगे हमारी भूनी हुई सुजी और खोया जो की अब ठंडा हो चुका है उसे भी इसमें हम मिला देंगे और खोया और सुजी को अची तरह से मिक्स कर देंगे खोया और सूजी को हमने मिक्स कर दिया है तो आप हम इसमें विलाएंगे शूगर पाउडर दो टेबल स्पून इसमें मैंने इलाची भी पीछ लिया है जिसे इसका फ्लेवर बढ़ जाता है तो आप हमें सूजी और खोया और शक्कर को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है इस तरह की फिलिंग्स बनाने से चंद्रकला गुज्या का स्वाद इतना बढ़ जाता है कि एकदम मिठाई जैसे लगता है अब हमने जो मैदर का डो बनाया था उसे देख लेते हैं तो ये अच्छी तरह से नरम हो चुका है तो अब हम इसे एक बार और मैश करके इसका एक छोटा सा भाग हाथ में ले लेंगे और इसका एक छोटा सा पेडा हाथ में इस तरह से ले करके इसे गोल कर लेंगे और इसकी छोटी छोटी पूरिया बेल लेंगे और इसे बेलते समय हमें यह ध्यान रखना है कि यह एक्तम पतला पापड जैसा पतला इसे नहीं करना हमें जिस तरह से हम रोटी बनाते हैं ठीक उसी तरह से हमें इसे बनाना है तो इस तरह से इतने छोटे या बड़े आप अपने साइस के साब से बना सकते हैं तो इस तरह से हम बना करके पूरी को साइड में रखते जाएंगे और इसी तरह से हम कम से कम 6-7 पूरियां बेल करके रेडी कर लेंगे और बेलते हुए यहां बिल्कुल दिक्कत नहीं आ रहे हैं क्योंकि हमने घी का मोयन डाला था तो यह बहुत ही आराम से बेल रहे हैं बिल्कुल भी चिपक नहीं रहे हैं कोई परिशानी नहीं हो रहे हैं अब हम गुजिया बनाना शुरू करते हैं तो जो पूरी हमने बेली थी उसे हाथ में ले लेंगे और इसमें एक चमच फिलिंग डाल देंगे इस तरह से और इसके चारो तरफ पानी लगा देंगे जिसे कि इसके उपर हमें दूसरी पूरी रखनी है तो वो पूरी इससे अच्छी तरह चिपक जाए और तेल में ना खुले तो इस तरह से हमने एक पूरी के पर दूसरी पूरी रख ली है और इसे हाथ से चारो तरफ अच्छी तरह से दबा देंगे जिसे ये चिपक जाएगी और तेल में खुलेगी नहीं तो इस तरह से दबाते हुए हमें चंदरकला गुजिया बनाना है हाथों से इसे अच्छी तरह से प्रेस करके पैक कर देंगे और एक साइड से इसे मोड़ते हुए इस तरह से इसका हम साइड से मोड़ते हुए इस तरह से पैक करेंगे कि इसका एक अच्छा डिजाइन भी बन जाए और दिखने में ये सुनता लगे तो मोड़ते चाहिए और फोर थोरा से दबाते जाए शूरा से दबाते जाए इस तरह से हम फूरा गोल इसको अच्छी तरह से मोड करके दबाकर बंद कर देंगे और इसी तरह से हम सारी चंदरकला गुझिया रेडी कर लेंगे अरुड़क पसमा थाइन Ten और खलुड़की, याकी तो यह एक तरफ हो चुकी हैं अब हम इसे गरम तेल में तल लेंगे और तेल को हमने एकदम मध्यम आज पे रखा हुआ है और एक एक करके गुजिया हम इसमें डालेंगे और धीमी आज पर ही हम चंदरकला गुजिया को तलते हैं ताकि अच्छी तरह से पक जाए और तरफ हो चुका है और अब हम इसे पलट देंगे ताकि यह दुसरी तरफ भी अच्छी तरह से गोल्डन कलर होने तक पक जाए और बड़े ही आराम से हमें इसे पलटना है क्योंकि यह बहुत ही सौफ्ट है तो इस तरह से बचाते हुए हम इसे तेल में पलट करके दोनों त तरफ गोल्डन कलर होने तक तर लेंगे और आप देख सकते हैं गुजिया गोल्डन कलर हो चुका है तो आप हम इसे तेल से बाहर निकाल देंगे देखे यह देखनी में भी काफी सुंतर लग रहा है और बहुत अच्छी सुगंदा रही है गुजिया की तो अब हम इन सारी गुजिया को बाहर निकाल देंगे और बाकी बची हुई गुजिया को भी इसी तरह से तल लेंगे धीमी आज पर और इसे गुल्डन कलर होने तक तो सारी चंद्रकला गुजिया हमने तेल में तल करके रेडी कर लिया है अब हम बना लेंगे चास्णी के लिए हम ले रहे हैं दो कप शक्कर और इसमें डालेंगे एक कप पानी मेजर्मेंट के लिए में कटोरिक अस्तेमाल कर रही हूँ गैस अन कर देंगे और इसे स्पून से चलाते हुए शीरा पका लेंगे और दो मिनट तक हमें इसे अची तरह से श्टर करते रहना है जिससे की चास्णी रेडी हो जाएगी और यहां हमें एक तार की चास्णी नहीं बनानी है तो आप देख सकते हैं यहां पर शक्कर पेघल चुका है और मैं आपको हाथ से दिखाती हूँ कि इसमें बिल्कुल भी एक तार की चास्णी नहीं बनी है तो इस तरह से हमें सिफ इस तरह से दिखे चिपचिपा होना चाहिए बस तो हम चास्णी चिपचिपी है यानि मैं निकाल लेंगे और गुजिया को डिप कर देंगे 5 मिनिट के लिए गुजिया को हमें इसी में रखना है जिसे सारी चास्णी अबज़र्व हो जाएगी और गुजिया एक دम रसीली हो जाएगी तो इस तरह से मैंने इसे डिप कर दिया है और 5 मिनिट बाद रहिगे develop इन उसके बाद उसे प्लेट में निकाल देंगे दोस्तों चंदरकला गुजिया रेडी हो चुकी है और इसे सर्व करने से पहले हम इसे कटे हुए ड्राइफ फ्रूट से गानिश कर देंगे और आशा करती हूं कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा वीडियो पसंद परना ना भुली थैंक यू और हैप्पी दिवाली